नमस्कार दोस्तों, आज है संडे 9 जुलाई 2023 और इस वीडियो में बात करेंगे Tata MOTORS के शेयर के बारे में। शेयर में जबरदस्त तेजी है। फ्राइडे को शेयर ने साढ़े तीन परसेंट से ज्यादा की तेजी दिखाई, छह सौ बाईस रुपए नब्बे पैसे पे बंद हुआ। ये शेयर लगातार तेजी दिखा रहा है। अगर मैं बात करूं तो पिछले छह महीने में ये शेयर 50 परसेंट से ज्यादा की तेजी दिखा चुका है और तेजी इसलिए दिखा रहा है क्योंकि एक से एक अच्छी खबरें आ रही हैं Tata MOTORS को लेकर। साथ ही टेक्निकल चार्ट्स पे भी शेयर काफी स्ट्रांग नजर आता है। मैं आपको इस शेयर का टारगेट बताऊंगा, ये शेयर कहां तक जा सकता है, साथ ही कहां पे स्टॉप लॉस रखना है इस शेयर में, और साथ ही कंपनी के फंडामेंटल्स भी जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो में बने रहिएगा फ्रेंड्स। तो Tata MOTORS का शेयर लगातार तेजी दिखा रहा है, लेकिन बहुत कम लोगों को याद होगा कि ये शेयर सौ रुपए के नीचे भी चला गया था। ये शेयर सत्तर पचहत्तर रुपए तक चला गया था 2020 में, और वहां से इस शेयर में जबरदस्त तेजी देखने को मिली है। और जो अच्छी कंपनीज होती हैं वो कमबैक करना जानती है, और यही हाल Tata MOTORS के शेयर में है। एक से एक अच्छी खबरें आ रही हैं। पहले टेक्निकल चार्ट्स पे चलते हैं और जानते हैं कि टेक्निकल चार्ट्स पे टाटा मोटर का शेयर कैसा नजर आता है। मैंने वीकली टाइम फ्रेम में चार्ट को खोला हुआ है। सबसे पहले एमएसीडी इंडिकेटर में चेक करते हैं और यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि शेयर में जबरदस्त बाइंग एक्टिविटी चल रही है। ये जो आप ग्रीन बार्स देख रहे हैं, जिसको हम हिस्टोग्राम कहते हैं, वो दिखा रहा है कि वीक दर वीक इस शेयर में लगातार बाइंग चल रही है। तो शेयर को एक्यूमुलेट किया जा रहा है और एक्यूमुलेट किया जा रहा है बड़े प्लेयर्स के द्वारा, क्योंकि उन्होंने ये भांप लिया है कि इस शेयर में बड़ी तेजी बनेगी आगे, इसीलिए शेयर को एक्यूमुलेट किया जा रहा है लगातार। ये जो आप बार्स देख रहे हैं ये एक बार एक वीक का है। तो आप देखिए किस तरह से वीक बाय वीक इस शेयर में एक्यूमुलेशन चल रहा है और ये क्लियरली शो करता है कि इस शेयर में बाइंग एक्टिविटी चल रही है। शेयर में जबरदस्त तेजी है। ऐसे में लोग ये जानना चाहेंगे कि ये शेयर में नीचे में कहां पे सपोर्ट है, तो मैं उसके लिए आपको डेली टाइम फ्रेम में ले जाना चाहता हूं। और डेली टाइम फ्रेम में आप सबसे पहले फोर ईएमए इंडिकेटर में देखिए कि इस शेयर के लिए कहां पे सपोर्ट है। तो शेयर के लिए जो सपोर्ट निकल के आता है वो 600 और 594 रुपीस के लेवल पे है। तो अगर मार्केट में कोई बड़ा करेक्शन आता है, क्योंकि भारतीय शेयर बाजार में काफी तेजी बनी है पिछले कुछ दिनों में, और ये शेयर नीचे के लेवल्स पे मिलता है, तो शेयर में छह सौ रुपए और पांच सौ पंचानवे के लेवल पे अच्छा खासा सपोर्ट है। उसके बाद सब शेयर के लिए सपोर्ट है 588 के लेवल्स पे और फिर 577 के लेवल्स पे। मुझे नहीं लगता 600 के लेवल्स को ये शेयर इतनी आसानी से ब्रीच करेगा, पर अगर कोई मार्केट में करेक्शन आता है तो इस शेयर को एक्यूमुलेट किया जा सकता है। फोर ईएमए इंडिकेटर में ये जो ब्लू लाइन है वो एट ईएमए इंडिकेटर है और इसका जो लेवल है वो 594.72 का है, मतलब 600 595 के लेवल पे शेयर के लिए अच्छा खासा सपोर्ट है।
अब आइए चेक कर लेते हैं कि बोलिंजर बैंड क्या कहता है। बोलिंजर बैंड में एक्सपेंशन देखने को मिल रहा है और ये क्लियर इंडिकेशन है। ये जो बोलिंजर बैंड में आप एक्सपेंशन देख रहे हैं ये क्लियरली इंडिकेट करता है कि शेयर अब अपमूव दिखाएगा। अगर आप वीकली टाइम फ्रेम में भी बोलिंजर बैंड को चेक करेंगे तो पाएंगे कि शेयर एक पहले कंसोलिडेट कर रहा था इस रेंज में और उसके बाद बोलिंजर बैंड में लगातार एक्सपेंशन देखने को मिला है और शेयर अप ट्रेंड में है। तो अप ट्रेंड में है शेयर, पर थोड़ा बहुत कंसोलिडेट कर सकता है। और जैसा मैंने बताया 600, 595, 588 ये ऐसे लेवल्स हैं जिसमें शेयर के लिए अच्छा खासा सपोर्ट है। तो अगर शेयर नीचे आता है तो इस लेवल्स पे अकुमुलेट किया जा सकता है। अगर खबरों की बात की जाए तो बहुत सारी अच्छी खबरें निकल के सामने आ रही है tata motors के शेयर को लेकर। मत भूलिए ये कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में है और इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में धूम मचा हुआ है पूरे देश में। तो tata motors के शेयर को इसलिए भी टारगेट कीजिए क्योंकि ये इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में है। मैं खबरें पढ़ रहा था कंपनी किस तरह से इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में एक के बाद एक लैंडमार्क तय कर रही है। देखिए खबर पढ़िए, Tata motor post highest ever quarterly sales for electric vehicles. तो इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट, जिस सेगमेंट में सबसे ज्यादा ग्रोथ है, वहां tata motors काफी अच्छा कर रहा है। Tata Nexon EV crosses 50,000 sales mark, covers 90 crore kilometre distance in over three years. तो इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में कंपनी अच्छा काम कर रही है, साथ ही कंपनी के नंबर्स भी अच्छे आ रहे हैं। Strong JLR sales drive Tata Motors share price. और इस खबर को आप डिटेल में अगर जानेंगे तो पाएंगे कि इनका जो जैगुआर लैंड रोवर का सेगमेंट है उसके सेल्स में बहुत बड़ी तेजी देखने को मिली है। 30 percent year on year basis पे तेजी देखने को मिली है। जैगुआर लैंड रोवर के सेगमेंट में तिरानवे हजार दो सौ तिरपन यूनिट का सेल हुआ है और ये 30 परसेंट की तेजी है। और जो रिटेल सेगमेंट है उसमें 29 परसेंट की तेजी देखने को मिली है। तो कंपनी अच्छे नंबर्स के साथ आ रही है। जेएलआर का नंबर काफी अच्छा है, इनका ऑर्डर बुक काफी स्ट्रांग है, एक लाख पचासी हजार यूनिट का ऑर्डर बुक है। और जो रेंज रोवर स्पोर्ट्स और डिफेंडर है उसके लिए पर्टिकुलरली डिमांड काफी हाई है। तो ये एक इंटरनेशनल कंपनी है, भारत से बाहर भी इसका कारोबार है, इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में है। चार्ट्स पे शेयर काफी स्ट्रांग नजर आता है, जैसा मैंने दिखाया कि वीक बाय वीक इस शेयर में खरीदारी चल रही है। अगर आप इसके आरएसआई को देखें तो आरएसआई अभी तो ओवरबॉट जोन में चला गया है, 75 के लेवल्स पे चला गया है। तो ऐसे में अगर थोड़ी बहुत मुनाफा मुनाफा वसूली इस शेयर में देखने को मिलती है तो वो एक इंपॉर्टेंट बाइंग जोन होगा। वैसे मुझे नहीं लगता शेयर अभी रुकने वाला है, पर मैंने जैसा बताया कि 600 के लेवल्स पे इस शेयर के लिए एक सपोर्ट है, पाँच सौ पंचानवे के लेवल्स पे भी सपोर्ट है और 588 के लेवल्स पे भी सपोर्ट है, पर 600 के लेवल्स को इतनी आसानी से ये शेयर नहीं तोड़ेगा जब जबकि जब तक कि मार्केट में कोई बड़ा करेक्शन नहीं आता। अगर आप बात करें इस कंपनी की तो कंपनी बेहतरीन है और कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात की जाए तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी परसेंट की है। म्यूचुअल फंड्स की अच्छी खासी हिस्सेदारी है 8.98 परसेंट की, तो म्यूचुअल फंड्स का भी काफी भरोसा है इस कंपनी में। अगर मैं बात करूं तो एफ आई एस का 16.9 मतलब 91 यानी 17 परसेंट का इसमें इन्वेस्टमेंट है और रिटेल एंड अदर्स का 18.92 परसेंट का इन्वेस्टमेंट है। तो F I S mutual funds भी काफी भरोसा दिखाते हैं, मतलब जो इंस्टीट्यूशंस है उसका काफी भरोसा है शेयर के ऊपर में। और अगर मैं टारगेट्स की बात करूं, क्योंकि बहुत से लोग बोलेंगे कि ये शेयर किस टारगेट तक जा सकता है वो बताइए, तो शेयर के लिए जो टारगेट है वो काफी ऊपर है। मुझे लगता है एक साल के भीतर ये शेयर हजार रुपए के टारगेट को भी अचीव कर सकता है। मत भूलिए दोस्तों, ये शेयर इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में है और इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में ये कंपनी धूम मचा रही है और ये एक बड़ा प्लेयर है इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में। ऐसे में शेयर प्राइस में जबरदस्त इंक्रीज देखने को मिलेगा लॉन्ग टर्म में। थोड़ी बहुत गिरावट हो सकती है शेयर में, पर अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो इसको एक्यूमुलेट कीजिए, एक बड़ा पैसा बना के देगा। हजार रुपए तक ये शेयर जा सकता है इजीली। शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत करेक्शन अगर कभी मिलता है तो इस शेयर को एसआईपी की तरह एक्यूमुलेट किया जा सकता है। मैं इस शेयर को लेकर हाईली बुलिश हूं। नंबर शानदार हैं, कंपनी ईवी सेगमेंट में काम करती है और कंपनी बेहतरीन है, इंटरनेशनल प्रेजेंस है। हाँ, एक बात जरूर है, बड़े रनअप के बाद शेयर में करेक्शन देखने को मिलता है तो उसका फायदा उठाइए। मैं काफी बुलिश हूं इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट के बिजनेस को लेकर TATA MOTORS के, और कंपनी शानदार नंबर्स के साथ आ रही है। जैसा आप देख रहे हैं कंपनी नए नए कीर्तिमान स्थापित कर रही है और इस कंपनी ने जबरदस्त कमबैक किया है। पांच साल का रिकॉर्ड दिखाता है कि ये शेयर सौ रुपए के नीचे चला गया था, लेकिन बड़ी कंपनी थी, कमबैक किया और अब शेयर का प्राइस आसमान छू रहा है, लेकिन अभी भी लेट नहीं हुआ है, अभी भी इसमें इन्वेस्ट किया जा सकता है और ये शेयर और ऊपर के टारगेट्स दिखाएगा। इसके लिए हजार रुपए का टारगेट है मेरा और मुझे लगता है ये टारगेट ये शेयर आराम से अचीव कर सकता है। दोस्तों ये मेरा अनुमान है, आप अपना रिसर्च जरूर कीजिएगा, किसी के कहने पे शेयर मत खरीदिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोज मैं इस चैनल पर डालूंगा। Thanks for watching.